अकाश की बीवी ने जाने अन जाने दुखा दिया परेश का दिल सचीन के गुसे का शिकार हुए अकाश और उसकी बीवी सीरियल उड़ने की आशा है का आने वाल एपिसोड बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग हो चला है अकाश अपनी वाइफ के साथ आते हैं और हॉल में बेड देखकर सवाल करते हैं कि ये बेड किसका है साइली बताती है कि ये उनका और सचीन का बेड है अकाश आगे सवाल करते हैं कि ये हॉल में क्यों है तबी परेश आकाश और उसकी वाइफ को कहते हैं कि आज से तुम दोनों हमारे कमरे में रहोगे क्योंकि तुम दोनों के लिए कमरा नहीं था और मैं और रेनु का बाहर हॉल में रहेंगे तो परेश और रेनु का जमीन पे ना सोएं इसलिए सचीन और साइली ने अपना बेड उन्हें दे दिया है हॉल में ये बात सुनते ही आकाश नराज हो जाता है और कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा आप लोग अपने कमरे अपने बेडरूम में रहोगे बैल ये बात सुनते ही आकाश की बीवी कहती है कि जो हुआ सही ही हुआ वैसे भी इन सब में परेश जी की ही गलती है यानि कि आकाश के पिता पर लगाते हुए कहती है आकाश की वाईफ कि अगर इनके तीन बेटे थे तो इन्हें फोर बेडरूम बना कर रखना चाहिए था जिससे आगे दिक्कत ना होती तब सचीन आग बबुला हो जाता और कहता है आकाश की वाईफ से कि इस घर में बहुत जगे है चाहिए तो एक बेडरूम तु बना ले अ लुपापी है कि है रेट नहीं कि आजाओ है ये ये तो इस दो खेला है पूह कि अधर कि अन्दर तेरे यसी अव्लाद रहेगी तो उसका बाप तो शड़क प्यासते है इस जो भी अपने बाबा की निश्म तो नहीं नहीं है कि विडूर से वोलना है सचिन को बात करने थे यह तू बात करेंगे तैकर कौन बात करेंगे तो पिंच करेंगे आकाश अज से मैं रेनू यहाराएंगे वैसे तो हम चटाई पर सोने वाले दे लेकिन सचिन ने चबर से उसका बेड़ा मेरी दिया तो आज से तूम दोलो हमारे कमरों में रहे यह बात फोर आई की परेशा नहीं यह क्या है जब अब क्या करें आकाश घर के कुछ लोगा एड़्जस्यमने को तैयारी नहीं और बाहर के लोगों उन्हें पट्टी पढ़ा रहे हैं करें तो क्या करें अच्छी आपकर इना आपकी रहा है अच्छी मुच में कुछ गले तुहीं नहीं हो घर में तीन बेटे अगर आपके पहले ही सेप्रेट नूस बना दे हो थे तो यह शुकरी मुटाएंगे अच्छा इस है एक काम कर तेरा पुरा खाना निदर रुटादी लेकिया सबके लेके कमरावान अडल कभूतर खानावान अडल देशकों क्या होती है अब अब तंती मेरी है मैंने सुचा हमारी बात सुनकर बैच्चे दूसरे से अच्छे कर लेके यह गलती यह गलती सुदारने की मैं कुशिश पुचा अब अभी तो मेरी बात अब अ सीरियल उनने की आशा है से जुड़े तमाम अपडेट्स को जानने के लिए टैली चक्तर को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें